Hello dear students, welcome to Phoenix School. Subject computer, chapter number 1, HTML form and KOMPOSER. Previous chapter के अंदर मैंने आपको बताया था how to create a electronic form using KOMPOSER application. तो उसमें बहुत सारे मैंने आपको ऑप्शन बताए थे, कैसे क्रिएट करना है, उसके एलिमेंट्स आपको बताए थे। अभी बेटा मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे how to create a electronic form using HTML, hyper text markup language का यूज करके आप कैसे यहाँ पे फॉर्म को क्रिएट करेंगे। वो तो GUI base था, KOMPOSER is our GUI base, graphical user interface, देख देख के काम करना है। अभी दूसरा ये HTML language जो है बेटा, उसको हम लोग बोलेंगे CLI, command line interface. दोनों में डिफरेंस क्या है, उसमें GUI में याद रखने की जरूरत नहीं है, CLI के अंदर सारे कमांड्स आपको याद रखने पड़ेंगे। GUI में कमांड को टाइप करने की जरूरत नहीं है, CLI के अंदर सारे कमांड्स आपको खुद से लिखने पड़ेंगे। GUI के अंदर उसका सिंटैक्स आपको पता ही नहीं होगा कैसे लिखना है, वो सिंटैक्स भी नहीं लिखना है हमें। और यहाँ पे HTML के अंदर उसका सिंटैक्स आपको परफेक्ट होगा, तभी आपका कमांड परफॉर्म करेगा। चलिए आगे देखते हैं, हम लोग आपको बताएंगे how to create our HTML form using with HTML language. तो आप सब लोग जानते हो बेटा, कोई भी टाइप का टेक्स्ट कोडिंग करना है तो we are using simple text editor जिसका नाम है नोटपैड। तो आप सबको पता है how to open a notepad. यहाँ पे देखो बेटा सर्च वाला ऑप्शन दिखा है, वहां पे सिंपल से हम लोग लिख देंगे बेटा, यहाँ पे नोटपैड ऐसा लिखेंगे, ठीक है। तो ये नोटपैड नाम का एप्लीकेशन यहाँ पे जनरेट हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। चलिए ये हो गया। अभी यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, उसकी साइज थोड़ी ज़्यादा करते हैं तो आप सबको कंप्लीटली दिखाई दे, बोल्ड भी करेंगे, ठीक है। उसकी साइज हम लोग यहाँ पे 24 कर देते हैं और ओके करेंगे। तो भाई ये आप देख सकते हो, यहाँ पे आपके सामने एक कर्सर ब्लिंक हो रहा है, आप सब लोग देख रहे हैं बेटा। यहाँ पे मेरे पास आप सबको पता है टेंथ स्टैंडर्ड के अंदर आप सबने पढ़ा हुआ है, देखा हुआ है, जाना हुआ है कि ऑलवेज HTML language का यूज़ करेंगे तो पहले हमें HTML command लिखना है। चलिए यहाँ पे लिखेंगे बेटा, यहाँ पे HTML tag लिखेंगे। मैं यहाँ से <coughs> सिलेक्ट करूंगा, मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ बेटा एंगुलर ब्रैकेट HTML। देखो आप देख सकते हो बेटा, मैंने यहाँ पे लिखा है HTML नाम का टैग लिखा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पे स्टार्ट कर दिया HTML tag. ये this is our Special tag, special command, special tags ऐसा भी उसको बोला जाता है। जो भी टैग्स को एंगुलर ब्रैकेट के अंदर कवर करते हैं उसको स्पेशल टैग्स के नाम से जानते हैं। और special tags also known as tag. Simple tag किसको बोलेंगे? अगर एंगुलर ब्रैकेट को हटा दिया तो उसको बोलेंगे बेटा सिंपल टैग्स के नाम से जानते हैं। तो आप सब लोग जानते हो यहाँ पे H T M L is compulsory. Next उसके बाद यहाँ पे आएगा बेटा H E A D head नाम का ऑप्शन आता है। आप सब लोग जानते हो हेड नाम का ऑप्शन आएगा। हेड के बाद हेड के अंदर दूसरा एक सब टैग आता है जिसका नाम है बेटा टाइटल। और बोर्ड एग्जाम के अंदर कई बार क्वेश्चन आता है कि जो भी इंफॉर्मेशन टाइटल टैग के अंदर हमने मेंशन की है वो कहाँ पे डिस्प्ले होगी, तो बेटा उसका नाम है टाइटल, तो वो कहाँ पे डिस्प्ले होगी? टाइटल बार के ऊपर, सबसे ऊपर ही वो क्या करेगी बेटा वहाँ पे डिस्प्ले करके देती है। तो भाई समझ में आया बेटा, यहाँ पे वी आर यूजिंग टाइटल, तो टाइटल बार में डिस्प्ले होगा। अगर यहाँ पे ये जो टाइटल नाम का ऑप्शन है बेटा दिस इज our optional, लिखेंगे तो भी चलेगा, नहीं लिखेंगे तो भी चलता है। तो भी आपको मेंशन करना है तो वी आर यूजिंग टाइटल और टाइटल को क्लोज करना है। अगर आपको मेंशन नहीं करना है तो आप मत करिए, कोई प्रॉब्लम है नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि what is a function of title. ठीक है, चलिए यहाँ पे हम लोग यूज कर देते बेटा, डायरेक्ट हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे H E A D head को, हेड को क्लोज कर देते बेटा। ये जो पहला वाला जो हेड नाम का टैग है this is our starting tag, और ये जो दूसरा वाला जो टैग हमने लिखा बेटा slash head, this is our end tag के नाम से जानते हैं। कोई भी पर्टिकुलर टैग को एंड करना है, क्लोज करना है, तो आप देख सकते हो बेटा कौन सा स्लैश यूज करेंगे यहाँ पे, ठीक है ना, तो स्लैश HTML का यहाँ पे यूज करेंगे, करेंगे बेटा यहाँ पे H E A D head का यूज करेंगे। ठीक है भाई, तो ये स्लैश हेड हो गया। नेक्स्ट एंटर करेंगे बेटा, यहाँ पे लिखने के बाद यहाँ पे हम लोग लिखेंगे बेटा बॉडी नाम का टैग लिखेंगे। ये आप सब लोग जानते हो body tag is also store the all the materials of website. Web page के जितने भी कंटेंट, वेबसाइट के जितने भी कंटेंट्स मटेरियल होता है वो कौन स्टोर करके रखता है, this is our body. Body के साथ दूसरा एक एट्रीब्यूट आता है जिसको हम लोग बोलेंगे बेटा बीजी कलर। उसका स्पेलिंग भी आपको याद रखना है, बीजी कलर। यहाँ पे जब भी किसी एलिमेंट को हम लोग वैल्यू प्रेजेंट करेंगे तो we are using equal to equal to operator, equal to sign का यूज करेंगे, this is our assignment operator. और यहाँ पे जो भी वैल्यू आप मेंशन करेंगे बेटा ऑलवेज उसको डबल कोटेशन के अंदर ही साथ में ही आना चाहिए। और मैं यहाँ पे लिखता हूँ बेटा डबल कोटेशन का कलर लिखूंगा भाई, पिंक कलर लिख दिया। यहाँ से मैं उसको टैग को क्लोज करेंगे। टैग जो है वो टैग बेटा तीन चीज़ों का डेवलपमेंट है, उसमें तीन चीज आएगी, तीन वैल्यू आती है। पहली आएगी बेटा टैग आएगा, बॉडी नाम का टैग।
दूसरा आएगा बेटा उसका एट्रीब्यूट आएगा, उसका एलिमेंट आएगा बीजी कलर। और थर्ड वाला जो ऑप्शन है बेटा उसको बोलेंगे वैल्यू। वैल्यू को आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग ऑलवेज उसको डबल कोटेशन में मेंशन करना है। क्लियर बेटा? तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, लिखना है तो लिखिए बीजी कलर, ऑप्शनल है, बाकी नहीं लिखेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। एंटर। दूसरा बेटा यहाँ पे हमें, मैंने बोला था फॉर्म को डेवलप करने के लिए we are using four elements. First is our form, second is our input, third is our text area and fourth is our, our selection and option. तो यहाँ पे जब भी इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म बनाएंगे बेटा तो हमें यहाँ पे फॉर्म एलिमेंट का यूज करना है, और फॉर्म एलिमेंट का जब यूज करेंगे बेटा तो उसके साथ हम टैग यूज करेंगे, फॉर्म स्लैश फॉर्म का यूज करेंगे, F O R M form. और लास्ट में जब फॉर्म खत्म होता है तो स्लैश फॉर्म करके उसको क्या करेंगे बेटा, बंद कर देंगे। ये जो हमारा फॉर्म नाम का जो एलिमेंट है वो form element have two types of value. उसके पास दो टाइप की वैल्यू है। पहली वैल्यू जिसको बोलेंगे बेटा action, A C T I O N, action. Action का काम मैंने आपको कल पर प्रीवियस चैप्टर में बताया था भाई। एक्शन मतलब आपका कंप्यूटर का डेटा पर्टिकुलर सर्वर के अंदर क्या करेगा, लेके जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा बेटा एक्शन is equal to, यहाँ पे ऑलवेज उसका नाम होता है फाइल का नाम A B C dot H T M L. तो वो क्या करेगा बेटा, A B C dot H T M L नाम की फाइल प्रिपेयर हो जाएगी और उसमें वो कन्वर्ट हो जाएगा। H T M L language case sensitive नहीं है, वो ध्यान रखना है। आप एच टी एम एल को कैपिटल में भी लिख सकते हैं, स्मॉल में भी लिख सकते हैं, या फिर पहला कैपिटल दूसरा स्मॉल, जैसे राइटिंग में लिखना है आप लिख सकते हो, लेकिन उसका स्पेलिंग एरर होना चाहिए नहीं। तो भाई ये लिख दिया बेटा A B C dot H T M L. दूसरा उसका वैल्यू आता है बेटा मेथड, मेथड नाम का वैल्यू। तो फॉर्म के पास एक्शन और मेथड, मेथड के पास दो टाइप की वैल्यू है, गेट एंड पोस्ट। मैंने आपको बताया था बेटा गेट के four point, by default is equal to get, unlimited amount में डेटा सेंड करेगा गेट, यूआरएल के साथ अटैच होके जाता है गेट, और यहाँ पे जो भी डेटा को रिट्रीव करेंगे वो क्या प्रोवाइड करता है बेटा, गेट। अगर आप कुछ नहीं सिलेक्ट करेंगे, मेथड को नहीं लिखेंगे तो वो आपको गेट प्रोवाइड करेगा, ठीक है ना। पोस्ट के तीन वैल्यू, पोस्ट के तीन टाइप के पॉइंट्स मैंने बताए थे। Post is equal to block, post is equal to unlimited और post is equal to request. यहाँ पे रिक्वेस्ट करना पड़ता है भाई, मेथड की वैल्यू मुझे गेट नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए भाई, यहाँ पे पोस्ट चाहिए। तो आप यहाँ पे पोस्ट को भी मेंशन कर सकते हो, ठीक है भाई, समझ में आया बेटा। एक्शन नाम का मेन एट्रीब्यूट है, उसमें दो टाइप की वैल्यू, एक्शन और मेथड। एक्शन की वैल्यू क्या होगी बेटा, एक्शन की वैल्यू ऑलवेज फाइल का नाम होता है जिसका extension dot H T M L या फिर एच टी एम होगी। मेथड का मतलब क्या होगा, आपका डेटा कैसे सेंड करेगा। अगर पोस्ट लिखेंगे तो एक साथ पूरा डेटा चला जाएगा, अगर आप गेट लिखते हो तो बेटा लिमिटेड अमाउंट में डेटा जाएगा। पोस्ट के बाद जो भी आप डेटा सेंड करेंगे उसको रिट्रीव नहीं कर सकते, लेकिन गेट के बाद आप जो भी डेटा लिखते हैं वो क्या करेंगे, आप उसको रिट्रीव कर सकते हो क्योंकि वो अटैच विथ यूआरएल है। बाय डिफॉल्ट क्या रहेगा, ये गेट रहेगा। चलो आपको जो भी समझ में आया आप यहाँ पे क्या करेंगे बेटा, मेंशन कर सकते, तो हो गया यहाँ पे।
दूसरी चीज मैं आपको बताऊं बेटा, यहाँ पे HTML language का जो नॉर्मल स्ट्रक्चर लेआउट जो होता है वो एज अ पैराग्राफ होता है। जितना भी space, blank space, blank space मतलब कई बार क्या होता है बेटा, हम लोग एक से ज़्यादा स्पेस दे देते हैं, लेकिन जब वो HTML language जब आप वेब ब्राउजर के अंदर उसको देखेंगे तो वो सारे स्पेस को एक ही स्पेस के अंदर, एक ही कैरेक्टर के अंदर क्या करेगा, कन्वर्ट कर। भले ना आपने बहुत सारे स्पेस दिए हो, कंप्यूटर क्या करेगा, उसको एक ही स्पेस में कन्वर्ट करेगा। आपने बहुत सारी लाइन मेंशन की होगी, एंटर करके लाइन को बिटवीन बहुत ज़्यादा जगह दिया होगा, लेकिन वो क्या करेगा, उसको डिलीट कर देता है, वो एक ही स्पेस को मेंशन करता है। तो यहाँ पे ये सारा इंफॉर्मेशन पैराग्राफ जैसा आता है और मेरा फॉर्म जो है वो टेबल वाइज का होता है। तो ऑलवेज हमें फॉर्म के साथ क्या यूज़ करना है बेटा, यहाँ पे टेबल का यूज़ करेंगे। देखो मैंने यूज़ कर दिया बेटा टेबल नाम का ऑप्शन, तो आप देख सकते हो जब भी टेबल आएगा, चलिए टेबल आ गया। अभी मुझे क्या करना है, यहाँ पे मेरे फॉर्म का टाइटल देना है, एडमिशन फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है ना, ऐसे बहुत सारे फॉर्म, लीव फॉर्म, ऐसे बहुत सारे फॉर्म आते हैं। तो आपको आपके फॉर्म का टाइटल देना है। तो आपने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा बेटा, heading are six type, H one to H six, लेकिन यहाँ पे हम बोलेंगे बेटा label are six type, H one to H six. सबसे बड़ा हेडिंग, सबसे बड़ा लेबल एच वन और सबसे छोटा लेबल एच सिक्स है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे बेटा, यहाँ पे एच वन लिखते हैं। देखो मैंने लिख दिया भाई एच वन, यहाँ पे टैग को कंप्लीट कर दिया। यहाँ पे जो भी लिखना है आप लिखो, एप्लीकेशन फॉर्म हमने लिख दिया बेटा एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। यहाँ पे आपने एच वन को ओपन किया है तो एच वन को क्या करेंगे बेटा, क्लोज करेंगे। चलिए ये भी हो गया बेटा। यहाँ पे जो भी एप्लीकेशन फॉर्म लिखा है, जो भी कंटेंट लिखा है, उसका बाय डिफॉल्ट जो अलाइजमेंट होता है वो लेफ्ट साइड में होता है, लेकिन हमारा फॉर्म जो है वो कहाँ पे आएगा, सेंटर में आना चाहिए। तो हमें यहाँ पे एच वन को कहाँ पे शिफ्ट करना है, सेंटर के अंदर। तो उसका अलाइजमेंट हम लिखेंगे बेटा, एच वन के पास लिखना है A L I G N, भाई उसका पूरा नाम हो जाएगा अलाइजमेंट। बेटा क्यों अलाइजमेंट लिखा आपको पता चला, क्योंकि मेरा ये एप्लीकेशन फॉर्म मुझे यहाँ पे कहाँ पे डिस्प्ले करेगा, लेफ्ट हैंड साइड में। By default data left hand side में आता है, लेकिन मेरा एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो कहाँ पे आना चाहिए, सेंटर में आना चाहिए। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा बेटा alignment is equal to double quotation के अंदर सेंटर नाम का ऑप्शन लिखा, तो आपका डेटा कहाँ पे आ जाएगा, सेंटर में आ जाएगा। कई बार हम लोग बोलते हैं कि सर ये मेरा फॉर्म जो है उसका फॉर्म जो है वो फॉर्म बोल्ड होना चाहिए, तो आप सब लोग जानते हो बेटा टैग बी, उसके नीचे अंडरलाइन होना चाहिए, तो आप ये भी जानते हो बेटा टैग you, तो आप यहाँ पे उसको मेंशन कर सकते हो टैग बी टैग you. और इटालिक चाहिए तो टैग आई का यूज करेंगे। जितना आपने बनाया उतना उसको क्लोज कर दो बेटा, ये टैग बी क्लोज हो गया। यहाँ पे आपने लिखा बेटा टैग you को क्लोज कर दिया, तो भैया यहाँ पे हमारा हो गया भाई, ठीक है। यहाँ से एंटर करेंगे, आपको एंटर करते हैं।
समझ में आया यहाँ पे? तो ये हो गया बेटा हमारा। देखते हैं कैसा उसका आउटपुट है, हम देखेंगे बेटा फाइल में जाके पहले उसको सेव एज करो। सेव एज करने के बाद देखो यहाँ पे लिया बेटा, यहाँ पे एनकोडिंग किया गया है। हम यहाँ से डेस्कटॉप को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे मैं मेंशन करता हूँ बेटा A B C dot H T M L, A B C dot H T M L मैंने यहाँ पे देखा बेटा, सेव कर देंगे। देखो ये सेव भी हो गया, ए बी सी नाम से सेव हो गया। अभी मैं यहाँ से उसको मिनिमाइज करता हूँ, देखो मिनिमाइज कर दिया। हमारा जो फॉर्म है, हमने जो फाइल बनाया, ये डेस्कटॉप के ऊपर ए बी सी वाला फाइल आपको दिख रहा है। यहाँ से क्या करेंगे बेटा, आप उसको सिलेक्ट करो। देखो उसको देखने के लिए, एच टी एम एल डॉक्यूमेंट को देखने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, ये वेब ब्राउजर का यूज करेंगे। देखो यहाँ पे वेब ब्राउजर कैसे, कितने वेब ब्राउजर है वो भी मैंने आपको पहले बताया था। राइट क्लिक करो, ओपन विथ, जैसे ओपन विथ करेंगे बेटा, देखो आपको यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, ओपन विथ जैसे करेंगे, यहाँ पे देखो मैंने किया पे राइट क्लिक ओपन विथ। कितने वेब ब्राउजर है बेटा, ती, तीन वेब ब्राउजर है, Google Chrome, Internet Explorer, Microsoft Edge. आपको जिसमें भी उसको ओपन करना है आप क्या करेंगे बेटा, उसको सिलेक्ट करो। देखो यहाँ पे आ गया बेटा, आप सब लोग देख सकते हो। मैंने बैकग्राउंड कलर पिंक दिया तो पिंक दिखाई देता है। यहाँ पे मैंने बड़े प्यार से लिखा बेटा एप्लीकेशन फॉर्म, सेंटर में रखा, सेंटर में। दूसरा मैंने बेटा आपने देखा होगा इलेवंथ के अंदर यहाँ पे जब भी फॉर्म क्रिएट करते हैं तो उसके अंदर एलिमेंट आएंगे, पे लेबल आएगा, कॉलम का लेबल और यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स आएगा। चलिए देखते हैं लेबल कैसे बनाएंगे। यहाँ पे फिर से हम लोग नोटपैड में चले गए, देखो ये नोटपैड वाला ऑप्शन आ गया। यहाँ पे लेबल टेबल आया तो टेबल के अंदर दो कमांड कंपलसरी आते हैं। पहला कमांड बेटा टी आर, दूसरा command T D. T R command का यूज होता है बेटा क्रिएट अ रो, पहले रो मेंशन करो, फिर बाद में टेबल में जितना भी डेटा स्टोर करवाना है always note down T D, T D लिखना पड़ेगा। टी डी का पूरा नाम टेबल डेटा होता है। वो टी डी का फंक्शन क्या होगा कि आपका जो भी एलिमेंट है, आपका जो भी डेटा है, उसको एक्यूरेट पोजीशन के ऊपर अगर डिस्प्ले करना है तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे बेटा, टीडी का यूज़ करेंगे। अगर सपोज गलती से भी आपने टीडी लिखना भूल गए तो आपका जो भी एलिमेंट है, जो भी टेक्स्ट बॉक्स या जो भी लेबल है, वो सिर्फ ट्रांसफर होकर कहाँ पे चला जाएगा बेटा, फर्स्ट पोजीशन पे चला जाता है, उसके एक्यूरेट पोजीशन पे आपको देखने को मिलेगा नहीं। चलिए देखते हैं बेटा यहाँ पे होता है कि नहीं होता है। पहले यहाँ पे टेबल लिखा, मतलब मैं यहाँ पे यूज करूंगा बेटा टीडी। देखो ये यूज किया भाई, सॉरी टीआर यूज करेंगे, टेबल रो बना दिया पहले। उसके बाद उसमें लिखना है बेटा टीडी। देखो मैंने लिख दिया भाई टीडी है, टीडी लिख दिया, ठीक है, टीडी का पूरा नाम। मैं यहां से लिखता हूं बेटा सरनेम, ये लिख दिया बेटा सरनेम लिख दिया। यहाँ पे सेपरेटर का भी यूज करेंगे, देखो सेपरेटर भी यूज हो गया। मैं यहां से क्या करता हूं, उसको क्लोज करता हूं, देखो स्लैश टीडी को क्लोज कर दिया। भाई समझ में आया बेटा, स्लैश टीडी। देखते हैं फाइल में जाके सेव करेंगे कैसा आउटपुट आया वो देखना है, पहले सेव कर दो। बाद में हम लोग गूगल क्रोम के अंदर ओपन ही है बेटा, उसको देखने के लिए वी आर यूजिंग रिफ्रेश या फिर उसका शॉर्टकट बटन एफ फाइव वाला बटन है, वी आर यूजिंग रिफ्रेश। देखो आप देख सकते हो बेटा यहाँ पे सरनेम आया, तो इसको बोलेंगे बेटा फॉर्म का लेबल बोलते हैं।
फील्ड का लेबल बोलेंगे। और ये फील्ड के लेबल के बाजू में मुझे एक टेक्स्ट बॉक्स चाहिए और वो टेक्स्ट बॉक्स को हम लोग बोलेंगे इनपुट कंट्रोल के नाम से जानते हैं। जब भी जब भी आपको इनपुट कंट्रोल बनाना है, input control always create single line input control. और जब भी आपको इनपुट कंट्रोल के लिए कुछ इनपुट कंट्रोल प्रिपेयर करने हैं, फील्ड बनाने हैं, तो हमें इनपुट टैग का यूज करेंगे। We are using input slash input, या फिर ये अकेला ही ऐसा टैग है जिसके लिए आप उसको क्लोज नहीं करेंगे तो भी चलेगा, ओनली इनपुट कमांड का भी यूज कर सकते हैं। इनपुट के साथ तीन वैल्यू आती है, पहली टाइप, दूसरी नेम, थर्ड वैल्यू। टाइप क्या करेगा बेटा, आपको कौन से टाइप का फील्ड बनाना है, टेक्स्ट टाइप का फील्ड बनाना है, पासवर्ड टाइप का फील्ड बनाना है, चेकबॉक्स बनाना है, रेडियो बनाना है, सबमिट बनाना है, रिसेट बनाना है, ऐसे छह टाइप के एलिमेंट्स उसके साथ यूज होते हैं, डेटा टाइप यूज होते हैं। Input type, type create a field type, यहाँ पे फील्ड बना देगा। नेम, नेम का मतलब होता है बेटा क्रिएट अ वेरिएबल। ऑलवेज हमें यहाँ पे कोई भी वैल्यू को स्टोर करवाना है तो प्लीज कंपलसरी आपको बनाना पड़ेगा बेटा, यहाँ पे क्या बनाना पड़ेगा, वेरिएबल बनाना पड़ेगा। और ये वेरिएबल हम बने, जो वेरिएबल स्टोर होता है, वेरिएबल जो क्रिएट करते हैं बेटा वो स्टोर करेगा ओनली एक ही वैल्यू को स्टोर करता है। अगर आपने पहली वाली वैल्यू स्टोर करवाई है, दूसरी वैल्यू को फिर से उसमें स्टोर करवाएंगे तो old value are replace, old value जो है वो क्या हो जाएगी बेटा, रिप्लेस हो जाएगी और नई वैल्यू स्टोर हो जाएगी। फिर जब आप ओल्ड वैल्यू को ढूंढेंगे तो मिलने वाला नहीं है। इसलिए ऑलवेज यहाँ पे वेरिएबल का नाम यूनिक होना चाहिए, डिफरेंस होना चाहिए, अलग होना चाहिए। तो आप बोलेंगे सर इसको कहाँ ढूंढेंगे, तो हमने लिख दिया बेटा सर नेम, तो लिखो एस नेम। हमने लिखा बेटा नेम, तो लिख दो नेम। हमने लिखा बेटा फादर नेम, तो लिखो एफ नेम। हमने लिखा मदर नेम, तो लिखो मदर नेम। जो भी फील्ड का नाम दिया है उसी का नाम दे दो, तो वो सब कैसे होंगे बेटा, अलग अलग हो जाएंगे, यूनिक हो जाएंगे। तो भाई समझ में आया बेटा यहाँ पे। तो इनपुट। दूसरा है बेटा वैल्यू। वैल्यू का मतलब कुछ बॉक्स ऐसे होते हैं जिसमें पहले से ही वैल्यू भरी हुई होती है। अगर आप उसमें कुछ ऐसा बाय डिफॉल्ट वैल्यू रखना चाहते हो तो यहाँ पे यूज होगा बेटा वैल्यू वाला ऑप्शन। ये वैल्यू ऑप्शनल है, लिखेंगे तो भी चलेगा, नहीं लिखेंगे तो आपको जहां जरूरत है वहां पे आप उसका यूज कर सकते हैं। चलिए बेटा देखते हैं कैसे उसको बनाएंगे इनपुट कंट्रोल। चलिए मैंने आपको बता दिया बेटा, यहाँ पे इनपुट कंट्रोल बताने के लिए हमें लिखना पड़ेगा बेटा, आप देख सकते हो यहाँ पे देखो पहले क्या लिखेंगे भाई, टीडी लिखना पड़ेगा। देखो टीडी लिख दिया। उसके बाद हमें इनपुट कंट्रोल बनाना है तो हम लोग यूज करेंगे बेटा इनपुट। आप सबको पता चला कि इनपुट कंट्रोल बनाना है, सिंगल लाइन इनपुट कंट्रोल, तो वी आर यूजिंग इनपुट। उसके साथ तीन टाइप की वैल्यू, पहली वैल्यू बेटा टी वाई पी ई टाइप, देखो सीक्वेंस याद रखना है, type equal to double quotation के अंदर देखो बेटा सरनेम के अंदर हम लोग A to Z, zero to nine और सम स्पेशल कैरेक्टर का स्टोर करवा सकते हैं, तो और वो जो स्टोर करेगा वो डेटा टाइप को हम लोग टेक्स्ट बोलेंगे। तो हमने यहाँ पे लिखा बेटा टी ई एक्स टी टेक्स्ट भी लिख दिया टेक्स्ट। ठीक है बेटा, टेक्स्ट क्यों लिखा समझ में आया ना, क्योंकि सरनेम के अंदर ऑलवेज टेक्स्ट ही आता है। अभी दूसरा वाला, दूसरा पॉइंट आएगा बेटा नेम।
नेम नाम का ऑप्शन, नेम क्या क्रिएट करता है, वेरिएबल। आप जो भी सरनेम लिखेंगे वो सरनेम किसी पर्टिकुलर वेरिएबल के अंदर स्टोर होनी चाहिए, अदरवाइज वो डेटा को स्टोर करता नहीं है। तो मैंने आपको बताया था बेटा, नेम लिखा है, सरनेम लिखा है, तो उसका नाम क्या रखेंगे हम लोग, सर एस नेम रखेंगे। मैंने यहाँ से लिख दिया बेटा डबल कोटेशन के अंदर एस नेम के नाम से जानते हैं, भाई लिख दिया बेटा एस नेम, क्यों लिखा आप सबको पता चला। मैंने यहाँ से अपने ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। यहाँ से मैं क्या करता हूँ बेटा, टीडी को क्लोज करता हूँ। दूसरा यहाँ से आएगा बेटा टीआर को भी हम लोग क्या करेंगे, क्लोज कर देते हैं। चलिए, तो ये हमारा एक लेबल और टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट हुआ। फाइल में जाके सेव करो, चलिए सेव कर दिया बेटा, देखो सेव कर दिया। यहाँ से हम लोग जाएंगे बेटा गूगल क्रोम में जाएंगे, यहाँ से मैं रिलोड करता हूँ, देखो आपके सामने एक ब्लॉक आपको दिखाई देता है, दिख रहा है बेटा, देखो ये रहा ब्लॉक, आपको यहाँ पे ब्लॉक दिखाई देता है। इसको बोलेंगे बेटा इनपुट कंट्रोल, जिसमें आप डेटा एंट्री कर सकते हो, इनपुट कर सकते हो। और इसको भी बोलेंगे बेटा single line input control, single line input control, ठीक है। ये जो बॉक्स जो है बेटा, उस बॉक्स की साइज है बाय डिफॉल्ट 20 कैरेक्टर की साइज है। अगर आप सपोज मान लो मोबाइल नंबर का यूज करते हो तो वो तो 10 डिजिट का आता है, तो उसकी साइज हमें इंक्रीज और डिक्रीज करनी है, तो हम यहाँ पे टेक्स्ट के साथ दूसरा यूज करेंगे बेटा साइज। साइज का मतलब क्या होगा आप सबको समझ में आएगा बेटा। यहाँ पे इनपुट बॉक्स को इंक्रीज करना है या डिक्रीज करना है as your regard your your purpose. तो आप क्या करेंगे बेटा, देखो यहाँ पे आप लिख सकते हो, जो भी लिखना है आप यहाँ पे लिख सकते हो। चलिए मुझे बॉक्स की वैल्यू कम या छोटी करनी है तो मैं यहाँ पे यूज करूंगा बेटा साइज नाम का ऑप्शन करेंगे, S I Z E size. Size is equal to मैं यहाँ पे लिखूंगा बेटा, आप देख सकते हो यहाँ पे देखो साइज इज इक्वल टू मैंने लिखा बेटा 5, तो बॉक्स की साइज कितनी हो जाएगी भाई, 5 हो जाएगी। फाइल में जाके सेव करते हैं, ये रहा सेव। देखो मैं यहाँ पे जाऊंगा बेटा और यहाँ से मैं रिलोड कर, देखो अभी बॉक्स की साइज आपको बड़ी दिख रही है, जैसे मैं यहाँ पे रिलोड करूंगा बॉक्स की साइज क्या हो जाएगी बेटा, कम हो जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये बॉक्स की साइज क्या हो गई भाई, कम हो गई, ऐसा आप यहाँ पे देखने को मिलता है। क्लियर बेटा, समझ में आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। कई बार देखो बेटा यहाँ पे ये जो टेक्स्ट नाम का जो डेटा टाइप है ना, उसकी मैक्सिमम लेंथ देखो लिखे ही जा रहे हैं, देखो लिखते ही जा रहे हैं, कुछ भी हो देखो लिखते ही जा रहे हैं, उसका मैक्सिमम लेंथ बेटा टू डबल फाइव कैरेक्टर का है, उससे ज्यादा हम लोग नहीं स्टोर कर सकते। लेकिन मुझे ऐसा करना है कि सर ये सरनेम जो है वो मुझे 5 कैरेक्टर से ज़्यादा नहीं चाहिए, मोबाइल नंबर है 10 डिजिट से ज़्यादा नहीं चाहिए, पिन कोड नंबर है 6 डिजिट से नहीं जाने चाहिए। अगर 6 डिजिट से ज़्यादा एंटर करेंगे तो कंप्यूटर आपको परमिशन ही नहीं प्रोवाइड करेगा। तो मुझे ऐसा बनाना है कि भाई सरनेम के अंदर जिसका भी सरनेम फाइव डिजिट फाइव कैरेक्टर का है वही एंटर कर सकता है, 5 से ज़्यादा करेगा ही नहीं। तो चलिए बेटा उसको बोलते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे एक ऑप्शनल डेटा टाइप है जिसका नाम है बेटा मैक्स लेंथ। चलिए मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ बेटा, आप देखेंगे यहाँ पे आपको देखने को भी मिलता है M A X max L E N G T H, max length is equal to मैंने क्या लिखा बेटा, फाइव लिख दिया। देखो आप देख सकते हो बेटा यहाँ पे मेरे पीछे आ रहा है, यहाँ पे लिखा हुआ, ठीक है ना, फाइव लिख दिया। मैं यहाँ से क्या करूँगा बेटा, फाइल में जाके उसको सेव करता हूँ। देखो सेव कर दिया, ये रहा सेव। अब मैं फिर से मैं जाऊँगा बेटा गूगल क्रोम के अंदर, मैं यहाँ से करता हूँ बेटा रीलोड। देखो आपको देख रहे हो बेटा, अभी देखो मैं यहाँ से डेटा एंटर करता हूँ, मैंने लिखा बेटा मैक्स साइज लिखा मैंने, देखो वन टू थ्री फोर फाइव। अभी आप देखो उसमें प्रेस करो, देखो आपको यहाँ पे दिख भी रहा है, मैं प्रेस कर रहा हूँ, देखो आप देख रहे हो यहाँ पे प्रेस कर रहा हूं लेकिन डेटा एंटर हो रहा है नहीं। देखो बेटा हमारे फॉर्म के अंदर कुछ फील्ड ऐसे होते हैं जिसके अंदर उसका लेंथ पहले से ही फिक्स होता है। मोबाइल नंबर का लेंथ टेन से ज़्यादा नहीं, पिन कोड नंबर का लेंथ सिक्स से ज़्यादा नहीं, बर्थ डेट का लेंथ टेन से ज़्यादा नहीं, दो मंथ दो डेट फोर ईयर और दो सेपरेटर, टोटल टेन ही आता है। इसलिए यहाँ पे ऐसा आपको पता है कि उसका लेंथ मुझे पता है, लेंथ उसका फिक्स है, वहाँ पे हमें मैक्सिमम लेंथ का यूज़ करना है, हर जगह पे नहीं यूज़ करना है, जहाँ पे रिक्वायर है वहाँ पे यूज़ करेंगे। दूसरा बेटा यहाँ से देखो ये सब निकाल देता हूँ, आप सबको तो समझ में आ ही गया। अभी दूसरा एक ऑप्शन आएगा बेटा हमारे पास जिसको हम लोग बोलेंगे वैल्यू। वैल्यू का मतलब मुझे वहाँ पे ए बी सी डी लिख के ही आना चाहिए मेरा सरनेम, तो मैं लिखूंगा बेटा यहाँ पे value is equal to double quotation के अंदर मैंने लिख दिया बेटा यहाँ पे ए बी सी डी मैंने लिख दिया बेटा यहाँ पे, देखो आप देख सकते हो। फाइल में जाके सेव करेंगे तो वैल्यू भी ऑप्शनल वैल्यू है, ऑप्शनल है, आप लिखेंगे तो भी चलेगा, लेकिन वो कहाँ पे लिखना है, जहाँ पे बाय डिफॉल्ट वैल्यू स्टोर करवाना है तो वहाँ आप लिख सकते हो। चलिए यहाँ पे आएगा बेटा, देखो अभी ब्लैंक आ रहा है, अभी मैंने रिलोड करेंगे तो उसकी जगह पे देखो A B C, A B C नहीं आया, कुछ गड़बड़ हो गई। देखो यहाँ पे वैल्यू का स्पेलिंग गलत लिख दिया, V A L U E value, ठीक है ना। फाइल में जाके सेव करो, देखो यहाँ पे HTML language कभी भी आपको एरर नहीं बताता है, उसका ध्यान रखना है। जैसे रिलोड करेंगे बेटा देखो ए बी सी डी लिख के आया और उसका बाय डिफॉल्ट साइज भी समझ में आया बेटा। यहाँ पे अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे बार बार ये टी आर टी डी लिखना नहीं है, हमें यहाँ पे कंप्यूटर से वर्क कर रहे हैं तो ऑलवेज फास्ट वर्क होना चाहिए, और आपका टाइम की टाइपिंग स्पीड तो स्लो है, अगर आप इतने धीरे धीरे से टाइप करेंगे तो बेटा आपका प्रोग्राम कब खत्म होगा। तो यहाँ पे मुझे जल्दी काम करना है, एक्यूरेट काम करना है, मतलब मैंने लेबल और बॉक्स को देख लिया, अभी जिसका भी डेटा टाइप सेम आता है तो मैं क्या करूंगा बेटा उसको सिलेक्ट करके कॉपी करूंगा और पेस्ट करता हूं। चलिए देखते हैं यहाँ पे सरनेम के बाद क्या आएगा भाई, नेम आएगा, आप सबको पता है। मैं यहाँ से वैल्यू को हटा देता हूँ, मुझे वैल्यू की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ से उसको हटा देता हूँ, ठीक है बेटा। यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, देखो सिलेक्ट करते ही मैंने सिलेक्ट कर दिया बेटा, देखो आप देख सकते हो ये सिलेक्ट कर दिया भाई टी आर तक, पूरा भी एक बाकी रह गया, तो मैं यहाँ से देखो सिलेक्ट करता हूँ, ओ सॉरी कंट्रोल जेड अंडू, देखो वापस आ गया, ठीक है। मैं फिर से यहाँ से उसको सिलेक्ट करता हूँ, देखो ये सिलेक्ट हो गया भाई।
ये देखो सिलेक्ट हो गया पूरा, ठीक है ना, ब्लू हाईलाइट हो गया मतलब सिलेक्ट हो गया। आप सब लोग जाते हो बेटा एडिट में जाके हम क्या करेंगे, कॉपी नाम का ऑप्शन देंगे। देखो कॉपी आ गया। जहां पे भी पेस्ट करना है वो टारगेट रखो भाई, एंटर करो, एक थोड़ा स्पेस रखो तो आपको पता चले कि भाई एक है। कंट्रोल we मैंने जैसे पेस्ट कर दिया। अभी मुझे क्या करना है बेटा, सरनेम के बाद नेम लगाना है तो ये सर को हटा देते हैं। चलिए देखो ये हट गया भाई, हट गया भाई। सरनेम के अंदर भी डेटा टाइप तो क्या रहेगा, टेक्स्ट ही रहेगा, लेकिन उसका वेरिएबल नेम अलग कर देते हैं। तो देखो सरनेम का एस नेम लिखा था तो नेम का नेम लिखेंगे, तो भाई सिंपल समझ में आया बेटा यहाँ पे। चलिए आगे देखते बेटा, एक ही बार कॉपी किया है, आप देख सकते हो यहाँ पे एंटर करके उसको ऊपर भेजो, देखो ये ऊपर आ गया बेटे, आप देख सकते हो बेटा। कंट्रोल जेड फिर से, ठीक है, यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे भाई, एंटर करो, control V again, control V. अभी यहाँ पे सरनेम की जगह पे हमें क्या लिखना है बेटा, फादर नेम लिखना है। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट करूंगा भाई, सिलेक्ट करो F A T H E R father name. Data type तो सेम रहेगा, टैक्स, उसका नेम चेंज रहेगा। क्या रहेगा बेटा यहाँ पे, उसको बोलेंगे बेटा एफ नेम के नाम से जानते हैं। समझ में आया बेटा? यहाँ पे देखो वही डेटा जिसका भी डेटा टाइप सेम होता है उसके ऊपर आप ही अप्लाई कर सकते हो। बार बार आपको T R T D input, T R T D input लिखना नहीं है, बोरिंग होता है, और वो लिखेंगे तो आपका स्पीड नहीं आएगा। हमें विदाउट यहाँ पे एरर, विदाउट एरर हमें हमारा प्रोग्राम कैसा होना चाहिए बेटा, फास्ट वर्क होना चाहिए, ठीक है ना। तो ऐसे हम लोग कर सकते हैं। यहाँ से जैसे सिलेक्ट करो, एंटर करो, फिर से उसको ऊपर भेजो, आया बेटा। देखो अभी मुझे यहाँ पे मदर नेम लगाना है, चलिए मदर नेम नहीं लगाएंगे हम लोग अभी। अभी यहाँ से हम लोग देखेंगे बेटा ईमेल एड्रेस का स्टोर करना, ईमेल एड्रेस सब फॉर्म में आता है, तो मैं यहाँ से करूंगा बेटा कंट्रोल we, देखो आया भाई। यहाँ पे सरनेम की जगह पे मैं पूरा नाम चेंज कर देता हूँ। क्या लिखेंगे बेटा, E dash mail, E dash mail मैंने लिख दिया बेटा, ई डैश मेल, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है ना। उसका डेटा टाइप भी रहेगा टेक्स्ट, लेकिन उसका यहाँ पे जो वेरिएबल का नाम रहेगा वो क्या रहेगा बेटा, ईमेल रहेगा। वेरिएबल के नाम के बिटवीन ना तो स्पेस होनी चाहिए, वेरिएबल के नाम के बिटवीन ना तो कोई स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। सिंपल जैसा है वैसा ही हमें यहाँ पे लिखता है। आपने देखा होगा बेटा हर टेक्स्ट बॉक्स की जगह पे ईमेल का जो टेक्स्ट बॉक्स होता है वो थोड़ा बड़ा होता है। तो टेक्स्ट, टेक्स्ट बॉक्स को बड़ा करने के लिए मैंने आपको ऑप्शनल कमांड बताया साइज। तो हम क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे मेंशन करेंगे भाई साइज बाय डिफॉल्ट उसकी साइज जो है वो तो 20 होती है, उससे भी बड़ी बनानी है तो हम क्या करेंगे बेटा 40 लिखते हैं। तो भाई साइज क्या हो जाएगी बेटा, डबल हो जाती है। कई बार कुछ लोगों को पता नहीं होता है कि भाई भूल जाते हैं कि how to write our email address. तो बेटा हमें एक एग्जाम्पल के तौर से हमें यहाँ पे पहले से ही कोई ईमेल एड्रेस को क्या करेंगे बेटा, स्टोर करके रखेंगे। जो सामने वाला जब फॉर्म फिलअप करता है तो उसको पता चलेगा कि भाई नहीं A B C D at the rate Gmail dot com ऐसा कुछ आता है, तो उसको ईमेल बोलेंगे। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट रखने के लिए हम लोग क्या कमांड यूज करेंगे बेटा, वैल्यू नाम का कमांड यूज करेंगे, is equal to वैल्यू नाम का command is equal to double quotation के अंदर हम लोग लिख सकते हैं बेटा यहाँ पे A B C D at the rate Gmail dot com. तो बेटा ये पूरा उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। चलिए आप बोलेंगे सर ये आप सब तो लिखे जा रहे हो, यहाँ पे कैसा हुआ वो मुझे देखना है। तो पहले फाइल में जाके क्या करेंगे बेटा, सेव करेंगे। देखो सेव हो गया। अगेन मैं क्या करूंगा बेटा, यहाँ से इसमें जाऊंगा, देखो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं रिफ्रेश करूंगा। देखो एक ही बनाया था लेकिन एक की जगह पे कितना आया बेटा, देखो आप देख सकते हो ये first text box, second, third, और देखो बेटा ये टेक्स्ट बॉक्स उससे बड़ा है। हमने वैल्यू कमांड का यूज़ किया तो उसमें आएगा भाई A B C D at the rate Gmail dot com नाम का ऑप्शन मिलता है। चलिए भाई पहला डेटा टाइप समझ में आ गया बेटा, टेक्स्ट डेटा टाइप। दूसरा डेटा टाइप में बताता हूँ बेटा आपको पासवर्ड। पासवर्ड नाम का डेटा टाइप में अगेन वहां पे जाऊंगा बेटा, यहाँ पे देखो उसको भी सिलेक्ट करके थोड़ा ऊपर भेज देते हैं। मैं यहाँ से उसको क्लिक करता हूँ, हमने कॉपी किया हुआ है, हम क्या करेंगे बेटा, पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे टी आर टी डी तो लिखना ही लिखना है, यहाँ से सिलेक्ट करेंगे बेटा, देखो सिलेक्ट हो गया। मैं यहाँ से लिखता हूँ बेटा पासवर्ड, आप लिख सकते हो पासवर्ड। पासवर्ड के बाद अगर उसका डेटा टाइप आप टेक्स्ट रखेंगे तो वो तो शो करेगा, पासवर्ड आपका शो नहीं करता है, तो उसका डेटा टाइप भी उसके लेबल नेम जैसा ही है, पासवर्ड तो पासवर्ड। तो हम लिखेंगे बेटा यहाँ पे पासवर्ड, ठीक है। और यहाँ पे उसका वेरिएबल का नाम भी हमें चेंज करना पड़ेगा, जो भी क्या लिखा है बेटा पासवर्ड लिखा है तो आप लिखो बेटा पासवर्ड लिखो, या फिर पास भी लिख सकते हो, उसका नाम डिफरेंस होना चाहिए। चलिए मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ बेटा, कंट्रोल एस उसको सिलेक्ट कर दिया। यहाँ से मैं उसको ओपन करता हूँ बेटा, देखो रिफ्रेश के लिए मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूंगा रिफ्रेश बटन को, देखो आया भी। ऊपर जो टैक्स है वो टैक्स आपको दिख रही है, देखो कुछ भी लिखो आप, मैं लिखता हूँ बेटा यहाँ पे फिनिक्स, तो आपको यहाँ पे दिखता है। लेकिन मैं क्या करूंगा बेटा, यहाँ पे पासवर्ड लिखता हूँ तो आप पासवर्ड देखो बेटा लिखेंगे तो लेकिन कुछ भी दिखाई देता नहीं है, तो उसको बोलेंगे बेटा पासवर्ड के नाम से जानते हैं। कई बार कुछ लोग बोलते हैं कि सर इसमें आई का ऑप्शन क्यों नहीं आया, how to create I. बेटा आई हमें नहीं बनानी है, आई तो वो प्रोग्रामर ने पहले से ही बना के रखी हुई है, और वो सब आई का जो डिटेल है वो आपको ओनली फॉर माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने जो भी एप्लीकेशन लॉन्च की है उसी में ही फैसिलिटी प्रोवाइड की है, बाकी दूसरे में कोई फैसिलिटी दी नहीं है। तो देखते बेटा यहाँ पे दूसरा कोई एप्लीकेशन ओपन करते हैं जिसमें आई का फैसिलिटी आता है कि नहीं आता है। मैं इसको भी मिनिमाइज करता हूँ। ये रहा देखो बेटा हमारा एबीसी नाम का फाइल, मैं यहाँ से राइट क्लिक करूंगा, ओपन विथ, देखो इंटरनेट एक्सप्लोरर, माइक्रोसॉफ्ट एज, ये दोनों एप्लीकेशन किसकी है बेटा, ये वेब ब्राउजर माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया। देखो यहाँ क्लिक करेंगे, अभी देखो मैं यहाँ से देखो व्यू तो सेम ही रहेगा, ठीक है, लेकिन मैं जैसे यहाँ पे कोई टाइप करता हूँ बेटा, देखो आप देखेंगे यहाँ पे जब मैं टाइप करता हूँ तो उसके बाजू में आपको आई का सिंबल दिखता है। भाई आई हमें नहीं बनाना है, आई तो जो ब्राउजर एप्लीकेशन क्रिएट किया है, जो कंपनी ने विंडोज़ बनाया है, उसी ने ही बना के रखा है। आई हम बना सकते नहीं है, हम बस उसने बनाया है तो उसका यूज़ करो, अगर उसने नहीं बनाया है तो हम उसका यूज़ नहीं कर सकते। देखो आई पे जैसे क्लिक करेंगे आपके सारे कैरेक्टर दिखाई देते हैं, अगर आई को बंद कर देंगे तो आपका पासवर्ड क्या हो जाएगा बेटा, हाइड हो जाएगा। तो अभी समझ में आया बेटा second data type known as password. Password के पास कभी भी वैल्यू वाला ऑप्शन मत यूज़ कीजिए, क्योंकि अगर वैल्यू वाला ऑप्शन यूज़ कर दिया तो आपका पासवर्ड तो वहीं पे सेव हो जाएगा, और सेव आ जाएगा तो कोई भी पर्सन आपके अकाउंट को क्या कर सकता है बेटा, ऑपरेट कर सकता है। इसलिए पासवर्ड के अंदर कभी भी हम लोग यहाँ पे क्या बेटा, यहाँ पे इसका यूज़ नहीं करेंगे, वैल्यू का नहीं यूज़ करेंगे। चलिए अगेन आग, आग दूसरा देते बेटा। देखो दूसरा यहाँ पे हमारा डेटा टाइप आया पासवर्ड। थर्ड हम लोग देखते बेटा यहाँ पे देखो उसके बाद आएगा हमारे पास जिसको बोलेंगे बेटा एड्रेस। एड्रेस आप सबने नाम सुना है बेटा, ये सब तो सिंगल लाइन के हैं और ये एड्रेस जो है बेटा वो मल्टी लाइन का आता है, एक से ज़्यादा लाइन का वहां पे उसको स्टोर किया गया है। मल्टी लाइन मतलब आप बोलेंगे बेटा एक से ज़्यादा लाइन, मल्टी लाइन क्रिएट करना है तो we are using text area. क्या यूज करेंगे, टेक्स्ट एरिया नाम का ऑप्शन यूज करेंगे। टेक्स्ट एरिया के पास दो टाइप के elements are compulsory, first is our rows, second is our columns. मैंने बताया था बेटा नेक्स्ट प्रीवियस लेक्चर के अंदर भी मैंने बताया था, rows is equal to five मतलब आपका फाइव बॉक्स का, फाइव लाइन का बॉक्स क्या होगा बेटा, क्रिएट हो जाएगा। Cols is equal to four zero मतलब एक लाइन के अंदर विथ स्पेस फोर जीरो कैरेक्टर को स्टोर करने की परमिशन। जैसे आपने फोर्टी वन दिया ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा बेटा, वो नीचे आ जाता है। चलिए देखते हैं how to create a multi line. चलिए आपको वो भी पता चल जाएगा बेटा। मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया भाई, देखो इसके लिए हमें लिखना पड़ेगा अभी क्योंकि उसका डेटा टाइप ही चेंज होता है, ठीक है। यहाँ से मैं सिलेक्ट करूंगा, यहाँ से फिर से लिखूंगा बेटा। देखो ये टी आर टी आर नहीं लिखना है तो कोई बात नहीं, आप मत लिखिए, लेकिन उसको कॉपी कर दीजिए। एंटर करेंगे बेटा, ये टी डी वाला ऑप्शन लिखा, टी डी ऑप्शन के अंदर हम क्या लिखेंगे, एड्रेस। तो ये एड्रेस आ गया बेटा। सेपरेटर का यूज करेंगे, देखो सेपरेटर यूज कर दिया, टी डी को ओपन किया तो टी डी को क्या करेंगे बेटा, क्लोज करेंगे। अगेन हमें यहाँ पे लिखना बेटा टी डी वाला ऑप्शन लिखेंगे। देखो टी डी वाला ऑप्शन हमें क्या बनाना है, यहाँ पे टेक्स्ट एरिया बनाना है, T E X T A R E A text area. मैंने आपको बोला बेटा उसके साथ दो टाइप के डेटा टाइप्स, दो टाइप के एट्रीब्यूट्स are compulsory. मैं यहां से लिखूंगा बेटा R O W S rows is equal to double quotation में मैं क्या करता हूं बेटा, फाइव लिखता हूं। तो कितनी लाइन का बॉक्स बनेगा, पांच लाइन का। दूसरा मैं यहां पे लिखूंगा बेटा cols is equal to four zero. हमने KOMPOZER के अंदर भी ये रोज और कॉलम्स देखा था, KOMPOZER के अंदर रोज तो था ही था, लेकिन वहां पे कॉलम्स लिखा था और यहाँ पे क्या है, कॉल्स है। यहाँ से मैं उसको क्या करूंगा बेटा, यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे बेटा डबल कोटेशन को कंप्लीट, एंगुलर ब्रैकेट को कंप्लीट कर दो। देखो कंप्लीट हो गया। एंटर दीजिए। देखो कई बार लिख के आता है बेटा please enter here, please एंटर एड्रेस, ठीक है ना। तीन पॉइंट तीन डॉट भी लगा देते बेटा। तीन डॉट का मतलब होता है यूजर को कुछ इनपुट करना है, तीन डॉट का मतलब होता है यूजर को कुछ इनपुट करना है। जैसा टेक्स्ट एरिया आपका कंप्लीट हुआ तो हम उसको क्या करेंगे बेटा, T E X T text area को हम लोग क्लोज कर देंगे। भाई समझ में आया बेटा? यहाँ पे देखो इतना ही पार्ट लिखना है। टेक्स्ट एरिया को ऑन करो, उसमें दो दो टाइप के एट्रीब्यूट है उसका यूज करो, rows and cols. Rows is equal to row create करेगा, लाइन बॉक्स क्रिएट करेगा, और यहाँ पे cols is equal to one line के अंदर कितना आएगा वो आपको बताएगा। चलिए टी आर टी आर हो गया, टेक्स्ट हो गया। उसके बाद हम लोग यूज़ करेंगे बेटा टी डी को क्लोज करेंगे, उसके बाद हम लोग यूज़ करेंगे बेटा टी आर को यूज़ करेंगे। चलिए भाई ये समझ में आ गया बेटा, सभी को क्लोज नहीं किया है, भूल गए। देखो स्लैश करना, तो यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे बेटा स्लैश, इसको भी करेंगे बेटा फॉरवर्ड स्लैश का यूज़ करेंगे। देखो अभी नहीं आया है, क्लिक करते हैं फॉरवर्ड स्लैश। चलिए देखते हैं उसका आउटपुट कैसा आएगा। फाइल में जाके सेव करो भाई, फाइल में जाके सेव कर दिया बेटा देखो, या फिर we are using control S. चलिए यहाँ से जाएंगे बेटा फिर से गूगल क्रोम के अंदर चले गए, मैं यहाँ से उसको रिलोड करता हूँ। देखो बेटा आप देख सकते हो ये दोनों में डिफरेंस दिखता है। इसको बोलते हैं बेटा टेक्स्ट बॉक्स बोलते हैं, या फिर उसको बोलेंगे बेटा मल्टी लाइन के नाम से जानते हैं, क्योंकि एक से ज़्यादा लाइन स्टोर करने की परमिशन प्रोवाइड करता है। ये जो है बेटा this is our single line, we are using the input input tag to create only single line input control, और we are using the text area, तो क्या करेंगे बेटा मल्टी लाइन इनपुट कंट्रोल को यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से उसको लिखना है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं बेटा। देखो मैंने यहाँ पे फाइव लाइन बनाया, तो देखो आप फाइव लाइन यहाँ पे कर सकते हैं। देखो ये जैसे फोर जीरो कैरेक्टर हो जाएगा ऑटोमेटिकली, नीचे मुझे एंटर देने की जरूरत पड़ती नहीं है। मैंने क्या लिखा बेटा यहाँ पे फाइव लिखा, तो देखो मुझे फाइव लाइन तक बॉक्स के अंदर ये डेटा एंट्री कर शो करेगा फाइव लाइन तक। जैसे फाइव से ज़्यादा स्टोर करेंगे तो ऑटोमेटिकली एक स्क्रॉल बार आ जाता है, जो आप अपने डेटा को क्या करेंगे बेटा अप एंड डाउन। लेकिन आपको ये बॉक्स के अंदर फाइव लाइन ही शो करेगा। आप यहाँ पे मैक्सिमम जितना डेटा आपको एंटर करना है, जितनी लाइन एंटर करनी कर सकते हैं, लेकिन डिस्प्ले के लिए इतना होगा बेटा फाइव, आपने पांच लाइन का बॉक्स बनाया। चलिए भाई तो ये भी समझ में आएगा बेटा यहाँ पे। तो this is our address. उसके बाद आपने देखा होगा बेटा यहाँ पे सिटी वाला ऑप्शन आता है। सिटी के अंदर हमें क्या करना है, सिलेक्ट करना है बेटा। यहाँ पे सिलेक्ट करने के लिए अलग से मेनू दिया गया है, अलग से कमांड दिया है सिलेक्ट और ऑप्शन। पॉपअप मेनू बनाना है, सिलेक्शन मेनू बनाना है, ड्रॉप डाउन मेनू बनाना है, तो वी आर यूजिंग सिलेक्ट. और वो मेनू के अंदर मुझे क्या करना है बेटा, ये एलिमेंट को ऐड करना है, तो हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे बेटा ऑप्शन का यूज़ करके। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे सिलेक्ट बनाएंगे और कैसे उसके अंदर ऑप्शन का भी यूज़ करेंगे। चलो ऊपर चले गए भाई, यहाँ पे देखो आगे यहाँ से फिर से लिखेंगे बेटा। अभी देखो बार बार ये टी आर टी डी नहीं लिखना है, मैं कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। देखो आया बेटा, ठीक है। यहाँ पे मुझे क्या करना है बेटा, यहाँ पे उसका तो सिटी नाम का टाइटल, तो मैं क्या करूँगा भाई C I T Y city नाम का टाइटल आ गया। देखो यहाँ पे इनपुट कंट्रोल का तो यूज़ होगा ना, होने वाला ही नहीं है, क्योंकि इनपुट कंट्रोल तो सिंगल लाइन बनाएगा। हम यहाँ से उसको निकाल देते हैं और उसकी जगह पे हम क्या यूज़ करेंगे बेटा, सिलेक्ट वाला ऑप्शन यूज़ करेंगे, S E L E C T select.
Name is equal to, name is equal to कौन सा नेम बेटा, वो डेटा कहाँ पे स्टोर होगा, सिटी नाम के डेटा में स्टोर होगा। तो आप देख सकते हो बेटा सिटी वाला डेटा, ओ गलत चला गया। चलिए यहाँ पे देखेंगे बेटा डबल कोटेशन के अंदर मैंने लिख दिया बेटा, डबल कोटेशन के अंदर क्या लिखा भाई, सिटी। तो आप जो भी सिटी सिलेक्ट करेंगे वो कहाँ पे स्टोर हो जाएगी, सिटी नाम के वेरिएबल के अंदर। मैं यहाँ से उसको बंद कर देता हूँ, देखो ये टैग को क्लोज कर दिया। चलिए यहाँ से मैं सिलेक्ट को भी क्लोज करूंगा बेटा, देखो S E L E C T select. देखो मैंने अभी यहाँ पे ऑप्शन वैल्यू का यूज़ किया नहीं है, मैं आपको बताना चाहता हूं कि सिलेक्ट से क्या डेवलप होता है, सिलेक्ट से क्या क्रिएट होता है। तो यहाँ से फाइल में जाके सेव करेंगे या फिर कंट्रोल एस करेंगे, देखो एस भी कर दिया। यहाँ से जाएंगे बेटा रिफ्रेश करेंगे, देखो कुछ सिटी नाम का बना, देखो ये रहा। देखो आप जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ नीचे पर गिर रहा है, ऐसा कुछ आएगा जिसको बोलेंगे बेटा ड्रॉप डाउन, लेकिन उसमें वैल्यू नहीं आई। आपका मेनू बन गया, पुल डाउन मेनू बन गया, सिलेक्शन मेनू बन गया, ड्रॉप डाउन मेनू बन गया, लेकिन उसमें वैल्यू आई नहीं। तो सिलेक्ट आपको मेनू क्रिएट करके देता है, लेकिन उसमें वैल्यू ऐड करनी है तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे बेटा, ऑप्शन का यूज़ करेंगे। जब आपको वडोदरा, सूरत, अहमदाबाद, भरूच, आनंद वैसे सब वैल्यू चाहिए, एलिमेंट चाहिए, तो हम यूज़ करेंगे बेटा ऑप्शन का। चलिए देखते बेटा कैसे ऑप्शन का यूज़ करेंगे, तो समझ में आ रहा है आप सबको, ठीक है। तो यहाँ से हम जाएंगे बेटा, यहाँ पे सिलेक्ट जब जब आता है तो उसके साथ तुरंत ही क्या लिखना पड़ता है बेटा, ऑप्शन। देखो ये ऑप्शन लिख दिया बेटा। ऑप्शन के अंदर हम लोग लिखेंगे डायरेक्ट, ये उसका सिंटेक्स ही ऐसा है, value is equal to double quotation के अंदर हम लिखते हैं बेटा वडोदरा, लिख दिया भाई वडोदरा, और ऊपर चला गया। चलिए उसको बंद कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा बड़े इक्वल टू भी आ गया है, सॉरी यहाँ पे आ गया। फिर से मैं लिख दूंगा value is equal to double quotation के अंदर वडोदरा लिखता हूँ। चलिए ये लिखा V A D O D A R A Vadodara, तो वडोदरा लिख दिया भाई। डबल कोटेशन को कंप्लीट करो, एंगुलर ब्रैकेट को कंप्लीट करो। यहाँ पे उसका सिंटेक्स ऐसा बोलता है भाई वैल्यू के बाद जो लिखा है वडोदरा लिखा है वही वैल्यू हमें यहाँ बाजू में क्या लिखना है बेटा, वडोदरा। अगर वो नहीं लिखेंगे तो आपके बॉक्स के अंदर वो दिखेगा नहीं, तो हम लोग लिखते थे बेटा वडोदरा, लिख दिया भाई वडोदरा, स्पेस हो रहा है वडोदरा, ठीक है। और बाद में यहाँ पे लिखेंगे बेटा, यहाँ पे लास्ट करके उसको ऑप्शन को क्या कर देना है, बंद कर देना है, ऑप्शन को क्लोज कर दिया। पहले देख लो कैसा बना है, अगर सही नहीं बन रहा है, क्या एरर आ रही है तो चेक करनी पड़ेगी, फिर बाद में कॉपी करना है, कॉपी और पेस्ट करना है। सेव कर दिया, यहाँ से जाएंगे बेटा, देखो मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ, रिफ्रेश का यूज़ करूँगा, देखो रिफ्रेश आया। मैं जैसे यहाँ पे क्लिक करूँगा, देखो आप देख सकते हो बेटा वडोदरा आया, तो हमारा सही तरीके से आया। अभी मुझे एक से ज़्यादा ऑप्शन चाहिए, एक से वैल्यू चाहिए, तो हम क्या करेंगे बेटा, मैंने आपको सिंपल सा बताया है, बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या करेंगे बेटा, उसको सिलेक्ट करो, ये रहा देखो बेटा सिलेक्ट हो गया, ठीक है। कंट्रोल सी दो, ये रहा कंट्रोल सी, यहाँ पे लास्ट में जाके एंटर करो, कंट्रोल we, देखो paste, control V paste, control V paste, आप कर सकते हो बेटा। यहाँ पे देखो ठीक है, यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो, एंटर करो, कंट्रोल we करो और पेस्ट कर सकते हो। जहां जहां वडोदरा लिखा है वहां पे दूसरी सिटी का नाम लिख दो, वडोदरा लिखा है वहां पे सूरत कर दो। ठीक है, यहाँ पे भी वडोदरा लिखा है तो उसका नाम भी क्या कर देंगे बेटा, सूरत कर देंगे, सूरत कर देंगे। यहाँ पे भी वडोदरा लिखा है उसका नाम हम क्या कर देंगे बेटा, भरूच कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे भी वडोदरा आपको दिख रहा है, वहां पे भी हम क्या करेंगे बेटा, भरूच कर देंगे। ठीक है बेटा, ऐसा नॉमिनल चेंजेस करके आप अपने डॉक्यूमेंट को बना सकते हो। फाइल में जाके सेव करो, देखो सेव करते हैं। मैं अभी आपको जितना बनाना है आप ड्रॉप डाउन मेनू के अंदर वैल्यू ऐड कर सकते हैं। मैंने तीन वैल्यू ऐड की है। यहाँ से सिलेक्ट करेंगे बेटा, रिफ्रेश करते हैं, देखो रिफ्रेश आया, आप देख सकते हैं बेटा यहाँ पे देखो ये कुछ गलती हो गई क्योंकि HTML language आपको ये बताता नहीं है, एरर नहीं बताता है। उसको समझ में आया तो डिस्प्ले करेगा, नहीं समझ में आया तो जैसा होगा वैसा ही डिस्प्ले कर देगा। देखो मैं यहाँ से क्लिक करता हूँ, वडोदरा, सूरत, भरूच, आप जो भी सिलेक्ट करेंगे वो आना चाहिए। वडोदरा निकाल देना है, कहीं गलत से लिख दिया है तो आप देखेंगे बेटा कहाँ पे वडोदरा लिख दिया है, ठीक है ना, वो आपको देखना है। यहाँ पे ये रहा, सिलेक्ट के नीचे लास्ट में आ गया है, देखो ये रहा, ये रहा, उसको यहाँ से हम लोग डिलीट कर देंगे। चलिए ये दिखा रहा है लास्ट में आ गया है, क्योंकि सिलेक्ट के नीचे नहीं आएगा तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे आपको एरर बताएगा। भाई समझ में आया बेटा, यहाँ पे टी आर टी डी को क्लोज कर दीजिए, देखो एक्चुअली क्लोज ही किया गया है तो आप यहाँ पे आ जाएंगे बेटा। समझ में आया यहाँ पे, तो this is our drop down box और उसके अंदर ऑप्शन का कैसे यूज करेंगे वो आपको वहाँ पे बताया गया है। ठीक है, चलिए एंटर, आगे देखते बेटा, यहाँ पे कंट्रोल पूरा सिलेक्ट करेंगे फिर से ऊपर से, या फिर नहीं करना है तो आप क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे आपको नोट डाउन करना पड़ेगा। चलिए नोट डाउन ही करते तो थोड़ा याद रह जाएगा। हम लोग लिखते बेटा, पहले लिखना पड़ेगा टी आर, पहले लिखना पड़ेगा बेटा टी आर लिखना पड़ेगा, उसके बाद आपको लिखना पड़ेगा बेटा टी डी। मुझे यहाँ पे बनाना है जेंडर, मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ बेटा G E N D E R gender, यहाँ से कॉलन करेंगे बेटा। जेंडर के अंदर आप देखेंगे बेटा कोई भी ऑप्शन दिया है, बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, मेल फीमेल और अदर, तो उसमें से एक ही ऑप्शन सिलेक्ट होना चाहिए, सभी ऑप्शन सिलेक्ट होने नहीं चाहिए। तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे बेटा रेडियो बटन का यूज़ करेंगे। चलो मैं यहाँ से उस टीडी को क्लोज कर देता हूँ। देखो भाई ये टीडी को क्लोज कर दिया, आप देख सकते हो। अगेन दूसरा पार्ट चालू करना है तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे बेटा, टीडी। ये टीडी नहीं लिखेंगे तो ये वाला ऑप्शन जंप करके फर्स्ट में चला जाएगा। मैं आपको प्रैक्टिकल भी बताऊंगा फर्स्ट में जाता है कि नहीं जाता है। चलिए यहाँ पे लिख दिया बेटा टीडी, एंटर करो, ये इनपुट कंट्रोल है तो हम लोग लिखेंगे बेटा यहाँ पे input type is equal to double quotation के अंदर हम लिखेंगे बेटा radio, R A D I O radio, double quotation के अंदर कर दो क्लिक। यहाँ पे रेडियो बटन जब मेंशन करेंगे बेटा तो वो एक ग्रुप के वेरिएबल के नाम सेम होने चाहिए। यही एक ऐसा डेटा टाइप है जिसके अंदर वेरिएबल के ग्रुप के नाम सेम होने चाहिए। अगर सेम नहीं होता है तो वो सभी सिलेक्ट हो जाएंगे। चलिए देखते बेटा यहाँ पे हम यहाँ पे लिखेंगे बेटा, लिख दिया यहाँ पे name is equal to, name is equal to double quotation के अंदर जेंडर लिखते हैं, ठीक है भाई, डबल कोटेशन कंप्लीट कर दो, यहाँ से उसको भी बंद करो। ये आया बेटा ओनली रेडियो बटन बना। कई बार क्या करेंगे, पहले मेल आएगा उसके बाद रेडियो बटन। अगर लास्ट में आप मेल लिखेंगे तो क्या होगा, पह, पहले रेडियो बटन आएगा उसके बाद मेल आएगा। आप बोलेंगे सर मुझे तो मेल पहले चाहिए, तो पहले आपको कैपिटल लेटर में लिखना पड़ेगा, यहाँ पे मेल ऐसा लिखना पड़ेगा। चलिए मैंने लिख दिया बेटा M A L E male. तो पहले मेल लिखा हुआ आएगा उसके बाद क्या आएगा बेटा, रेडियो बटन आएगा। चलिए अभी दूसरे और बनाने तो मैं क्या करूंगा, उसको यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ। देखो सिलेक्ट हो गया भाई, कंट्रोल सी, ये रहा कंट्रोल सी। यहाँ पे आके मैं क्या करूंगा बेटा, कंट्रोल we करता हूँ। आया भाई। अभी मेल की जगह पे मुझे क्या बनाना है, यहाँ पे फीमेल ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा बेटा एफ ई। आगे और मुझे ऐड करना है, मैं यहाँ से सिलेक्ट करूंगा, एंटर करता हूँ, कंट्रोल we. दूसरा एक ऑप्शन लेना है बेटा, अदर वाला ऑप्शन भी शायद कहीं कुछ फॉर्म में आपको देखने को मिलता है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बेटा अदर। ठीक है, यहाँ पे हमारा रेडियो बटन कंप्लीट हुआ। यहाँ से मैं क्या करूँगा बेटा, टी आर टी डी को क्लोज करता हूँ। देखो टी डी को क्लोज कर दिया। अगेन आएगा बेटा यहाँ पे टी आर को क्लोज करो। देखो टी आर को भी हमने क्लोज कर दिया। ठीक है ना, हमारा जितना टैग ओपन हुआ था उतना टैग हमने क्लोज कर दिया। फाइल में जाके क्या करना है बेटा, वही हमारा तरीका सेव करना है। देखने के लिए कहाँ पे जाएंगे बेटा, वेब ब्राउजर में जाएंगे। देखो अभी ये नहीं आएगा, रिलोड करते, देखो रिलोड, जैसे रिलोड कर दिया बेटा वो वाला ऑप्शन चला गया। देखो वडोदरा आया है, आप देख सकते हो, जो भी सिलेक्ट करना है। मेल, मेल सिलेक्ट करो, फीमेल, फीमेल सिलेक्ट करो, अदर, अदर सिलेक्ट करो। आपको जो अच्छा लगे उसमें से आपका जो भी है वो आप क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे जो भी अच्छा लगता है वो ऑप्शन आप यहाँ से उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन we are using radio button, menu option selection, we are using radio button. चलिए आगे उसके बाद आता है बेटा चेक बॉक्स आता है, तो मैं वो आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बताऊंगा। हाँ, दो चीज़ बाकी रह गई, दो तीन चीज़ बाकी रह गई है। पहली बेटा चेक बॉक्स, दूसरा submit button, third reset button, fourth upload your image. हम अपने इमेज को भी कैसे अपलोड करेंगे उसके बारे में भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगा। Thank you बेटा, thank you very much, thank you.
Wonderful.